चलें स्टूडेंट्स, analogy का सेकेंड पार्ट में हम लोग देखते हैं जो किस टाइप की क्वेश्चंस हमें आगे बनाना है। तो मैंने आपको पिछले वीडियो में समझा दिया था जो रिलेशन जो हमारा किसका किससे बनता है और हम कैसे बनाते हैं। तो जो स्टूडेंट्स अगर पिछला वीडियो नहीं देखेंगे तो फिर इसका क्लियर नहीं होगा, तो निश्चित रूप से इसका पार्ट वन वाला वीडियो जरूर देखें। उसके बाद इस वीडियो को जो देखने, उस वीडियो को देखने के बाद इस वीडियो को देखेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा और पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो चलें स्टूडेंट, यहाँ पे देखते हैं जो यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन है। अगर यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे ट्वेंटी सेवन है तो यहाँ पे हम कैसे क्या करेंगे, सबसे पहले मैंने बताया था क्यूब का रिलेशन लगाएंगे। तो यहाँ पे तो क्यूब हमारा डायरेक्ट है, थ्री का क्यूब कितना होता है, सत्ताईस होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, फाइव का क्यूब कितना होगा भाई, एक सौ पच्चीस, और एक सौ पच्चीस ऑप्शन बी नंबर में दिया हुआ है, तो इसका आंसर है बी नंबर, ठीक है ना। अब आगे देखेंगे तो ग्यारह और अड़तीस का रिलेशन है। ग्यारह अड़तीस का रिलेशन कैसे होगा, तो ग्यारह का अगर हमें डायरेक्ट तो हो, होगा नहीं तो हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ग्यारह तिया तैंतीस, तैंतीस और पाँच अड़तीस, देख रहे हो। तो उसी तरह से तेरह तिया उनचालीस, तेरह तिया उनचालीस, यहाँ पे देखेंगे थर्टी नाइन, ध्यान से देखेंगे स्टूडेंट, थर्टीन थ्री जा थर्टी, तेरह, थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन प्लस फाइव, यहाँ पे क्या होगा, फोर्टी फोर होगा स्टूडेंट। यहाँ पे क्या होगा, फोर्टी फोर, और फोर्टी फोर है ऑप्शन में, यहाँ पे ए नंबर में। अब देखेंगे यहाँ पे एट को ट्वेंटी से कैसे लाया होगा, तो एट से ट्वेंटी कैसे बना होगा, तो आठ दूना सोलह, चार बीस, डबल करके प्लस फोर कर दिया, तो चौदह दूना आठ अट्ठाईस, सात पैंतीस, मतलब इसको टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेगा तो बीस हो जाएगा। तो उसी तरह से चौदह को अगर हम टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो चौदह नौ अट्ठाईस, अट्ठाईस और सात, इसका हाफ पैंतीस, यहाँ पे आंसर क्या होगा, थर्टी फाइव। मतलब आप देखो दूसरा रूल भी देखो, टू पॉइंट फाइव का मतलब क्या, एट को डबल मल्टीप्लाई किया तो आठ दूना सोलह, अब पॉइंट फाइव मतलब आधा, तो इसका आधा कितना होगा चार, तो सोलह चार बीस, तो चौदह को डबल दो से मल्टीप्लाई किया तो चौदह दूना अट्ठाईस, अब पॉइंट फाइव मतलब इसका आधा, तो कितना होगा सात, तो अट्ठाईस और सात कितना होगा पैंतीस। तो हम क्या करेंगे, टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आ जाएगा। मतलब या तो इसको डबल करके इसके हाफ को सम कर दो या टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, दोनों से आपका आंसर आ सकता है, दोनों इक्वल है, एक ही बात है। अब यहाँ पे देखेंगे स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन, यहाँ पे देखेंगे क्या होगा, ये फाइव पॉइंट फाइव से थर्टी पॉइंट टू फाइव, तो यहाँ पे हमें तो दिख रहा है क्या होगा स्टूडेंट, ये हमारा हो सकता है पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पे अगर हम इसको क्या करें स्टूडेंट, अगर हम इसको 5.5 को 5.5 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 30.25 हो जाएगा। मतलब इसका होल क्यूब कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे। 5.5 का 5.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 30.25 हो जाएगा। तो उसी तरह से स्टूडेंट अगर हम 11 का स्क्वायर करेंगे तो हमारा कितना होगा, 121 हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे मतलब हो गया, यहाँ पे स्टूडेंट्स इसका मतलब ये हो गया, क्लियर कर लो, 5.5 point five into five point five is equal to thirty point two five, यही हुआ। तो इसका भी कितना होगा, 11 इंटू इलेवन is equal to एक सौ इक्कीस। तो 121 कहाँ है, ऑप्शन नंबर डी में, ठीक है ना जी। अब यहाँ पे क्या है देखो, 10 का स्क्वायर कितना होता है, 10 का स्क्वायर 100 माइनस वन नाइन्टी नाइन, तो यहाँ पे 9 का square 81 minus one is equal to eighty, eighty option number B में दिया हुआ है। अब आगे भी देखो, यहाँ पे 25 है, यहाँ पे 37 है, तो यहाँ पे 5 का स्क्वायर है, यहाँ पे 6 का स्क्वायर प्लस वन है, तो यहाँ पे 7 का स्क्वायर है, तो यहाँ पे 7 का स्क्वायर प्लस वन, तो फोर्टी, फोर्टी नाइन प्लस वन, तो यहाँ पे सॉरी यहाँ पर हो जाएगा 7 का नहीं, यहाँ पर 8 का स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा। क्यों स्टूडेंट, क्योंकि यहाँ पे 5 और 6 के बीच में डिफरेंस कितना है, एक का, तो 7 प्लस वन, एट का स्क्वायर प्लस वन, तो 8 का स्क्वायर कितना हो जाएगा। उसी तरह से यहाँ पर sixty, thirty six plus one, thirty seven, तो 8 का स्क्वायर हो जाएगा चौंसठ plus one is equal to sixty five, sixty five option number D में है। 5 से 6 बनाए, 6 का स्क्वायर प्लस वन, तो 7 से 8 बनाए, 8 का स्क्वायर प्लस वन, सिक्सटी फाइव। अब यहाँ पे देखें स्टूडेंट, 1 2 3 4, 1 2 3 4 ये लिखा हुआ है, इसमें 4 1 3 2, यहाँ पे हमको लगता है डिजिट सेम है, देखो यहाँ पे 4 1 3 2, चार से एक, तीन से दो, मतलब इसका रिलेशन पहले ये लिखा है आठ five eight five seven six, तो हमारा क्या होगा एट फाइव सेवन सिक्स। क्या ये ऑप्शन में है, देख लेते हैं। Eight five seven six, eight five seven six देख रहे हो ऑप्शन में। तो जो पोजीशन हमारा एक दो तीन चार का जैसे रखा है वही हम क्या करेंगे, सेम पोजीशन रखेंगे eight five seven six, eight five seven six. तो हमारा एट फाइव सेवन सिक्स हमारा बी नंबर ऑप्शन में मिल जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे तीन इंटू सिक्स कितना हो जाएगा एटीन, यहाँ पे तेरह इंटू सिक्स कितना होगा सेवेंटी एट, और option number B seventy eight. छः इंटू तीन अठारह, तेरह इंटू छः सेवेंटी एट, और seventy eight option number B में। देख रहे हो यहाँ पे है सेवन का स्क्वायर, यहाँ पर है नाइन का स्क्वायर, यहाँ पर है एट का स्क्वायर। तो सेवन से नाइन कितना का डिफरेंस स्टूडेंट, दो का डिफरेंस, सात दो नौ, तो आठ से दस, तो दस का स्क्वायर कितना हो जाएगा हंड्रेड, और ऑप्शन नंबर बी सेवन का स्क्वायर, नाइन का स्क्वायर, एट का स्क्वायर, टेन का स्क्वायर, इसका मतलब हंड्रेड। यहाँ पे देखें, यहाँ पे स्टूडेंट टेन का स्क्वायर माइनस वन, टेन का स्क्वायर कितना होता है हंड्रेड माइनस वन नाइन्टी नाइन, तो यहाँ पे नाइन का square eighty one minus one equal to eighty, अस्सी, तो ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा बी। टेन का square hundred minus one ninety nine, eight का नाइन का square eighty one minus one equal to eighty, option number B. देख रहे हो। अगला क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन में स्टूडेंट ये हमारे पास है, यहाँ पे दिया है, इसके बीच का अंतर देखो, इनके बीच का अंतर कितना लग रहा है। अगर हम इसमें 93 यहाँ पे 857 देखो 856 में seven three seven six three seven six three का डिफरेंस देखें तो कितना हो जाएगा भाई, पंद्रह में से छः गया तो नौ, नाइन्टी थ्री का डिफरेंस आ रहा है।
मतलब यहाँ पे 93 सम कर देंगे तो ये बन जाएगा तीन तीन छः और नौ छः पंद्रह पाँच एक सेवन एक, ठीक है ना, बिल्कुल। तो यहाँ पर भी हमारा डिफरेंस प्लस 93 का हो जाएगा, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, 730 हो जाएगा, 730 ऑप्शन नंबर बी। अगर 637 में 93 सम कर देंगे तो यहाँ पे 730 आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी में। क्लियर है, कोई परेशानी नहीं। चलो ये तो ऐसे क्वेश्चन हो चुका है, तीन छः का अठारह, तेरह छः का अठहत्तर, यहाँ पे 78 ऑप्शन नंबर बी में। यह भी क्वेश्चन हो चुका है। अब यहाँ पे देखोगे इसके बीच का डिफरेंस क्या है, इसके बीच का डिफरेंस क्या है। अगर हम इसमें से 14 माइनस कर देते हैं, अगर हम इसमें से 14 माइनस कर देते हैं तो कितना हो जाएगा भाई, 7 में से 4 गया 3, यहाँ पे 3 में से गया 2, 23 हो गया। तो सेम रूल यहाँ पे 14 माइनस कर देंगे तो 19 में से 14 हो गया तो कितना बचा, 5, 5 ऑप्शन नंबर बी में मिल जाएगा। क्लियर हो रहा है ना सभी? देखो इस क्वेश्चन में स्टूडेंट, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ये है 24, ये है 60। तो अगर हम इसको देखेंगे तो 24 है, तो यहाँ पे हमारा दिमाग में एक चीज आ जाएगा, इसके आसपास में क्यूब है, किसका, तो यहाँ पे 3 का क्यूब माइनस थ्री है। क्यों, 3 का क्यूब कितना होता है, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस माइनस तीन इजकल टू चौबीस। तो यहाँ पे 4 का क्यूब माइनस फोर, फोर का क्यूब कितना होता है, चौंसठ माइनस चार इजकल टू साठ। तो यहाँ पे होगा 5 का क्यूब माइनस फाइव, तो यहाँ पर होगा एक सौ पच्चीस माइनस फाइव इजकल टू एक सौ बीस। तो तीन से चार तो पाँच से छः, तो छः का क्यूब माइनस छः, तो 216 में से 6 गया तो कितना बचेगा स्टूडेंट, 210, और 210 ऑप्शन में नहीं है, 210 ऑप्शन में नहीं है। अगर ये 210 ऑप्शन में रहता तो आंसर ये बन जाता, तो 210 नहीं है। तो दूसरा रूल आप देखेंगे इस पे क्या हो सकता है, अगर इस ऑप्शन में नहीं है तो इसका मतलब क्यू वाला आंसर नहीं है। ठीक है, चलो दूसरा रूल देख लेते हैं इसमें क्या लग सकता है।
जो ऑप्शन में नहीं होगा स्टूडेंट उसको हम क्या करना पड़ेगा, आंसर हम सही तो है लेकिन आंसर ऑप्शन के अकॉर्डिंग होना चाहिए, तो रूल को चेंज करेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे इसके इसके बीच का रिलेशन क्या होगा, चौबीस इंटू फाइव, चौबीस into five is equal to एक सौ बीस। तो यहाँ पे इसका रूल क्या होगा, साठ इंटू फाइव, तो कितना हो जाएगा भाई, तीन सौ, आंसर हो जाएगा सी। चौबीस को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ बीस, तो साठ को भी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन सौ, आंसर हो जाएगा सी। अगर हमारा एक रूल से क्वेश्चन नहीं बने स्टूडेंट तो हम क्या करेंगे, दूसरे रूल को अप्लाई कर देंगे। अब देखो इस टाइप की क्वेश्चंस में स्टूडेंट बहुत फंसते हैं। अगर हम अल्फाबेट है, यहाँ पे डिजिट है, यहाँ पे भी अल्फाबेट है तो अगला डिजिट पूछ रहा है। तो अल्फाबेट में स्टूडेंट ये तेरह है, ये पंद्रह है, ये तेरह वैल्यू होता है, इसका पंद्रह वैल्यू है, तो तेरह पंद्रह होता है। तो यहाँ पे तो तेरह ग्यारह है, तो डायरेक्ट अल्फाबेट है नहीं, तो डायरेक्ट अल्फाबेट रहता तो यहाँ पे तेरह है तो ओ का वैल्यू पंद्रह होता, पंद्रह नहीं है ग्यारह है। तो अब हम क्या करेंगे भाई, इसकी वैल्यू को चेंज करेंगे, या तो छब्बीस से माइनस करेगा या सत्ताईस से माइनस करेगा। छब्बीस से क्यों, क्योंकि टोटल अल्फाबेट का वैल्यू छब्बीस होता है और दो अपोजिट फेस का वैल्यू सत्ताईस होता है। तो यहाँ पे देखते हैं छब्बीस से देख लेते हैं, अगर छब्बीस से नहीं होगा तो सत्ताईस से चेक कर लेंगे। तो देखो छब्बीस में से तेरह गया तो तेरह बचा, फिर छब्बीस में से पंद्रह गया तो ग्यारह बचा, बिल्कुल सही है, यहाँ पे सही है। छब्बीस में से छब्बीस में से तेरह गया तो तेरह, छब्बीस में से पंद्रह गया तो ग्यारह, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे आठ, यहाँ पे दस। अब देखो यहाँ पे छब्बीस में से आठ गया तो कितना बचेगा, यहाँ पे सोलह में से आठ गया तो आठ, सोलह में से आठ गया तो आठ, यहाँ पे अठारह होगा, अठारह आठ छब्बीस, फिर छब्बीस में से दस माइनस गया तो सोलह होगा, तो अठारह सोलह आंसर होगा। तो यहाँ पे होगा एटीन और सिक्सटीन, ठीक है ना। तो एटीन सिक्सटीन किसमें, एटीन और सिक्सटीन ऑप्शन नंबर बी में, क्योंकि छब्बीस में से आठ गया तो आठ अठारह हो जाएगा, छब्बीस में से दस गया तो सोलह हो जाएगा। क्लियर हो गया। चलो अब इसकी दो यहाँ पे देखो क्या होगा, ये उन्नीस है, ये सैंतीस है, तो उन्नीस का डबल कितना होता है, अड़तीस। तो अगर हमारा डबल का माइनस वन करें, उन्नीस को डबल कर देंगे तो अड़तीस minus one is equal to सैंतीस। तो अगर यही रूल देखते हैं, छब्बीस को डबल कर देंगे तो बावन माइनस वन is equal to इक्यावन, और इक्यावन किसमें है, ऑप्शन नंबर बी में।
यहाँ पे देखो क्या हो सकता है। यहाँ पे स्टूडेंट अगर हम चेक करेंगे तो सी ई का वैल्यू कितना है, सी का वैल्यू थ्री और ई का वैल्यू फाइव। यहाँ पे पैंतीस दिया हुआ है, यहाँ पे सत्तर है। हो सकता है पैंतीस को डबल कर दिया हो तो सत्तर हो गया। तो यहाँ पे फोर है, यहाँ पे फाइव होगा, तो हम इसको क्या लेके चलेंगे, फोर्टी फाइव को डबल करेंगे तो नब्बे हो जाएगा, और नब्बे ऑप्शन में है, यस ऑप्शन नंबर ए, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे नब्बे। ठीक है ना जी स्टूडेंट। अगर आप इसको चेक करो तीन से तैंतालीस, तो थ्री से फोर, थ्री से पाँच हो रहा है, तीन दो पाँच, तो दो सौ तैंतालीस में दो सम करें दो सौ पैंतालीस ऑप्शन में है, कहीं भी नहीं है। तो इनका रिलेशन इससे कैसे हो सकता है, तो इनका रिलेशन स्टूडेंट इसके ऊपर अगर हम फाइव कर दें, मतलब three into three into three into three into three, एक दो तीन चार पाँच इजकल टू बनेगा दो सौ तैंतालीस। तो सेम रूल बनेगा, फाइव के ऊपर में फाइव, फाइव के ऊपर में फाइव, इसका मतलब five into five into five into five into five, पाँच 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 इजकल टू बनेगा इकतीस पच्चीस। तो ऑप्शन नंबर बी, मतलब इसके ऊपर में फाइव पावर, इसके ऊपर में फाइव पावर, तो हमारा बन जाएगा इकतीस पच्चीस। यहाँ पे क्षेत्रिक अठारह चार या बारह ऑप्शन में दिया हुआ नहीं है, तो इनके बीच का रिलेशन क्या होगा, माइनस दो, छः में से दो गया तो चार, तो इनका भी माइनस दो, अठारह में से दो गया तो सोलह बन सकता है, कोई परेशानी नहीं है। अब यहाँ पे देखेंगे क्या हो सकता है, पाँच से छत्तीस, यहाँ पे पाँच से छत्तीस में हो जाएगा पाँच, यहाँ पे छः का स्क्वायर, मतलब five plus one, five plus one छः का स्क्वायर, तो यहाँ पर छः प्लस वन सेवन का square equal to forty nine, तो हमारा ऑप्शन नंबर सी हो सकता है।
अब यहाँ पे हमारा क्या हो सकता है, यहाँ पे तो स्क्वायर दिख रहा है 216 माइनस छः, लेकिन और हमारा ना स्क्वायर ना क्यूब में दिख रहा है, छः का क्यूब माइनस छः। तो लेकिन इन दोनों के बीच अगर कोई क्यूब स्क्वायर नहीं लग रहा है स्टूडेंट, तो हम क्या करेंगे, इनके बीच का डिफरेंस चेक कर लेंगे। 380 में अगर 210 अगर हम डिफरेंस देखें तो कितना का बचेगा, 170 का डिफरेंस होगा। इसका मतलब है अगर हम इसमें 170 सम कर दिए तो 380 हो जाएगा। तो अगर हम स्टूडेंट इसमें भी 170 अगर हमने सम कर दिया तो कितना होगा, तो एक सौ बेरासी में अगर हम 170 सम किए तो यहाँ पर हो जाएगा तीन सौ बावन, थ्री फिफ्टी टू, तो आंसर हो जाएगा ए, यहाँ पे होगा 352। क्लियर हो गया। 170 का डिफरेंस है अगर इनके बीच, तो इनके बीच भी 170 का डिफरेंस होगा और ये होगा 352। चलो भाई अब देखें आगे क्या होगा, आगे का रूल क्या है। यहाँ पे स्टूडेंट इनके बीच का जो अंतर होगा वही अंतर हम यहाँ पे भी सोचेंगे, जो अंतर यहाँ होगा वही अंतर यहाँ पे भी होगा। तो अब देखें अगर हम दिमाग लगाएं तो यहाँ पे क्या-क्या हो सकता है। 4 का यहाँ पे 64 है, तो यहाँ पे 4 का क्यूब है, तो यहाँ पे 1 का क्यूब तो होगा नहीं, 1 तो ऑप्शन में है नहीं। तो ऐसा कर सकते हैं 1 का क्यूब प्लस 2 का स्क्वायर, तो 1 का क्यूब या 1 का स्क्वायर प्लस 2 का स्क्वायर, और यहाँ पे 1 का क्यूब प्लस 2 का स्क्वायर, इनके बीच में क्या डिफरेंस है, प्लस 1 का भी डिफरेंस है या इंटू 2 का डिफरेंस है। तो अगर हम देखेंगे 3 का क्यूब प्लस 1 करेंगे तो यहाँ पे 4 का स्क्वायर, यहाँ पे 4 का स्क्वायर तो होगा नहीं, 64, 4 का क्यूब हो जाएगा। बिल्कुल ये क्लियर हो गया, यहाँ पे 4 का क्यूब हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पे एक बात तो हो सकता है स्टूडेंट, ये इधर स्क्वायर इधर क्यूब, देखो यहाँ पे देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पे ध्यान से देखेंगे बिल्कुल क्लियर कर दूंगा मैं। यहाँ पर देखो ये 2 का स्क्वायर और ये फोर का क्यूब, दोनों के बीच में क्या है रिलेशन, या तो प्लस दो है या इंटू दो है। दो में दो सम किए तो चार चार का क्यूब, या दो में दो से मल्टीप्लाई किया तो चार चार का क्यूब, ठीक है ना। अब इस दोनों के बीच का रिलेशन देखना स्टूडेंट, यहाँ पे होगा वन का, यहाँ पे वन का स्क्वायर। अब वन का स्क्वायर में यहाँ पे रिलेशन क्या होगा सो देखना, इसमें प्लस दो या तो प्लस दो करेंगे या मल्टीप्लाई दो करेंगे। अगर वन में दो प्लस किए तो यहाँ पे तीन का क्यूब होगा, अगर वन में वन, वन में अगर टू से मल्टीप्लाई किए तो यहाँ पे टू का क्यूब होगा, या तो यहाँ पे सत्ताईस होगा या आठ होगा। तो ऑप्शन में क्या है सत्ताईस, इसका मतलब है दो में दो सम किया तो चार का क्यूब, वन में दो सम किया तो तीन का क्यूब, यहाँ पे होगा सत्ताईस। तो आंसर हो जाएगा सी। क्योंकि देखो दो से चार बनने के लिए दो रूल बन रहा है, दो में दो सम करेंगे तब भी चार बनेगा, दो को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी चार बनेगा। मतलब यहाँ पे दोनों रूल कॉन्सेप्ट लग रहा है। तो यहाँ में वन, अगर यहाँ पे दो का कॉन्सेप्ट लग रहा है तो यहाँ भी दो का कॉन्सेप्ट लगेगा। वन में दो सम करेंगे तो तीन आएगा, वन में टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू आएगा। तो या तो तीन का क्यूब होगा या दो का क्यूब होगा। ऑप्शन में या तो दो का क्यूब देगा या तीन का क्यूब देगा। यहाँ पे तीन का क्यूब है तो इसका मतलब सम से आंसर आ रहा है, ठीक है ना जी। आगे देखो, अगर यहाँ पे देखेंगे अठारह को डबल कर दिया तो कितना हो गया छत्तीस माइनस छः तीस, तो छत्तीस को डबल कर दिया तो कितना होगा बहत्तर माइनस, यहाँ पे बहत्तर माइनस सिक्स हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा बारह में से छः गया छः, छियासठ होगा sixty six, option number B. अब यहाँ पे देखें अगला क्वेश्चन, अगर हम सिक्स यहाँ पे स्टूडेंट zero point one six से अगर हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो कितना होगा zero point zero zero one six, clear है। तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे वन पॉइंट जीरो टू को अगर हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा स्टूडेंट, इसका आंसर होगा zero point zero one zero two, क्योंकि दो अंक हमारा पीछे चला जाएगा, पॉइंट के दो जीरो पीछे चला जाएगा, तो ये आंसर होगा zero point zero one zero two. किस में है भाई, सी नंबर में। आंसर क्या होगा, सी नंबर। इसको हंड्रेड से डिवाइड किया है तो ये आया, तो इसको भी हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास ये आंसर आ जाएगा, ये वाला आंसर आ जाएगा। देख रहे हो, क्लियर हो गया, कोई परेशानी नहीं।
अब यहाँ पे देखो स्टूडेंट, यहाँ है five plus one six, six का स्क्वायर, तो छः प्लस वन सेवन का स्क्वायर, तो यहाँ पे फोर्टी नाइन आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी में आ जाएगा सीधा डायरेक्ट आंसर। अब यहाँ पे देखेंगे ये क्या है, ये पंद्रह में कैसे पंद्रह लाया होगा, तो four plus five plus six is equal to छः चार दस पाँच पंद्रह, तो यहाँ पर seven plus eight plus nine is equal to कितना, नौ आठ सत्रह, सत्रह और सात चौबीस, twenty four, answer number D आ जाएगा। ये आंसर हो, हो चुका है ऑलरेडी। यहाँ पे एक सौ सत्तर का डिफरेंस है, यहाँ भी एक सौ सत्तर का डिफरेंस होगा, ऑप्शन नंबर ए। यह भी हो चुका है क्वेश्चंस में स्टूडेंट। चलो अब यहाँ पे देखेंगे स्टूडेंट क्या है क्वेश्चंस का। यहाँ पे है अड़सठ, सिक्सटी एट, और सिक्सटी एट को यहाँ पे हम कैसे बना सकते हैं, तो फोर का क्यूब प्लस फोर बना सकते हैं, फोर का क्यूब प्लस फोर बिल्कुल क्लियर होगा हमारे पास। यहाँ पे स्टूडेंट हम कह सकते हैं फोर का क्यूब प्लस फोर सिक्सटी एट, यहाँ पे फाइव का क्यूब प्लस फाइव, यहाँ पर सेवन का क्यूब प्लस सेवन, तो यहाँ पर होगा छः का क्यूब प्लस छः। कैसे, फोर का क्यूब कितना होता है चौंसठ प्लस चार अड़सठ, फाइव का क्यूब कितना होता है एक सौ पच्चीस प्लस पाँच एक सौ तीस, छः का क्यूब कितना होता है दो सौ सोलह प्लस छः दो सौ बाईस, सात का क्यूब होता है तीन सौ तैंतालीस प्लस सात तीन सौ पचास, तो दो सौ सोलह प्लस छः इजकल टू दो सौ बाईस, दो सौ बाईस ऑप्शन नंबर बी में है। अब देखो स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या होना चाहिए, यहाँ पे सेवन का स्क्वायर माइनस वन, क्यों, क्योंकि forty nine minus one is equal to forty eight. यहाँ पे इलेवन का स्क्वायर प्लस वन, क्यों, क्योंकि एक सौ इक्कीस प्लस वन एक सौ बाईस, तो सात और चार ग्यारह, दोनों के बीच में कितना का डिफरेंस है, चार का डिफरेंस है। तो यहाँ पे तेरह का स्क्वायर माइनस वन, क्यों? क्योंकि 169 sixty nine minus one is equal to one sixty eight. तो सात चार ग्यारह, तो तेरह चार सत्रह, तो सत्रह का स्क्वायर प्लस वन होगा, तो सत्रह का स्क्वायर दो सौ अट्ठासी, दो two eight nine plus one is equal to दो सौ नब्बे, क्या हो जाएगा? बी नंबर दो सौ नब्बे। देखो यहाँ पे आगे, यहाँ पे थ्री का क्यूब, थ्री का क्यूब माइनस थ्री, क्योंकि सत्ताईस में से तीन गया चौबीस, तो फोर का क्यूब माइनस फोर, चौंसठ माइनस चार is equal to साठ, तो छः का क्यूब माइनस छः, तो दो सौ सोलह में से छः गया तो दो सौ दस, तो तीन से चार तो छः से सात, सात का क्यूब माइनस सात, सात का क्यूब तीन सौ तैंतालीस में से सात गया तो कितना बचेगा? तीन सौ छत्तीस, तीन सौ छत्तीस, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर हो गया। अगर यहाँ पे देखें स्टूडेंट, सी का वैल्यू सिक्सटीन है, तो सी का वैल्यू सिक्सटीन कैसे हो सकता है? सी का वैल्यू थ्री है, सी का वैल्यू थ्री है, तो three plus one is equal to four का स्क्वायर, तो एफ का वैल्यू कितना होता है? सिक्स, तो सिक्स प्लस वन सेवन का square is equal to forty nine, यहाँ पे बी नंबर फोर्टी नाइन। अगर हम इसकी बात करेंगे स्टूडेंट, तो यहाँ पर है छः का क्यूब प्लस छः is equal to दो सौ बाईस, तो यहाँ पर सेवन का क्यूब प्लस सेवन, तो यहाँ पे हो जाएगा सेवन का क्यूब तीन सौ सैंतालीस प्लस तीन सौ पचास, आंसर होगा ए नंबर। अब यहाँ पे देखो स्टूडेंट क्या हो सकता है, पच्चीस से यहाँ पे पच्चीस से छः सौ पच्चीस, पच्चीस से छः सौ पच्चीस, पच्चीस से छः सौ पच्चीस कैसे होगा भाई? पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस होगा, तो पैंतीस का जो स्क्वायर है स्टूडेंट वो ऑप्शन में दिया हुआ नहीं है, पैंतीस का जो स्क्वायर होगा वो ऑप्शन में नहीं है, तो अब कैसे बनाएंगे इसको? अगर हम स्टूडेंट यहाँ पे ध्यान से देखें, एक रूल तो और लग सकता है, क्या? इनके बीच का डिफरेंस कितना है? प्लस दस, पच्चीस, दस, पैंतीस, तो इनका रूल का डिफरेंस क्या होगा? प्लस दस, तो छः सौ पच्चीस, छः सौ पैंतीस, और छः सौ पैंतीस ऑप्शन में है डी नंबर में। तो हम इस टाइप से सारे क्वेश्चन को बना सकते हैं, कर सकते हैं, analogy का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो ये डिजिट से रिलेटेड analogy था। अब फिर हम पढ़ेंगे अल्फ़ाबेट से रिलेटेड analogy, तो वो उसका टाइप अलग होगा, उसका कॉन्सेप्ट अलग होगा और उसका पार्ट अलग होगा। तो निश्चित रूप से डिजिट भी पढ़ेंगे और अल्फ़ाबेट भी पढ़ेंगे। दैट्स ऑल स्टूडेंट्स, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।